आज मैंने बनाया है ये डोरमेट यानि आसन इसे बनाना बहुती आसन है और बहुती आसन तरीके से बन जाता है इसमें मैंने दो कलरों का इस्तमाल किया है अगर आपके पास कोई और कलर हो तो आप उससे भी बना सकती है ये मैंने 20 फंदों का बनाया है क्योंकि ये मैंने यानि आसन बनाना इस्टार्ट करते हैं यह मेरे पास बेश्ट पड़ी हुई उने यह फैदर वाली है और यह साधा उने तो फैदर वाली उन्से मैं आपको फंदे डालते बताती हूं इसमें नौट लगाएंगे यह मैं डबल उन्से बना रही हूं देखो दोनों में नौट लगाएंगे यह मैंने नौट लगा लिए है अब इस तरीके से हम फंदा बनाएंगे देखो ऐसे गो जो इड़ लो टी एड़ चार पंछ शे यह सक्तै आट नौल यह देखो लिए यह साव यहाँ ड्रवल जोड़ चे यह सार आट तो ऐसे ही हमें 20 फंदे डाल लिए इसमें, टूटल फंदे हम 20 डालेंगे यानि 20 तो दीख ही मेरी ये 20 फंदे डाल लिए हैं तो अब इन्हें हम बनाएंगे हमें ये उन्टा उन्टा बनाएंगे सीधा नहीं बनाएंगे तो देखी मैंने इस पर एक सलाई लगा लिए यानि एक रो मैंने फिर लिए अब मैं दूसरी रो देखिए बुना रही हूं तो देखिए पहली बार मैंने ये दो फंदे छोड़ेते देखिए एक दो अब की बार में ये दो फंदे छोड़ रही हूं एक फंदा को और बुन के दिखाती हूं आपको अब यहीं से धागे को अपनी तरफ करेंगे देखो और फिर से बुही बुनाई करेंगे जो हमने बुन रहे हैं उल्टा उल्टा तो ऐसे ही पूरी एक कली हम बना लेते हैं तो देखिए मेरी ये पूरी दो दो करके फंदे मैंने ये सिलाई बना लिए और ये मैंने कली देखो मेरी पूरी हो गई है देखो ये मेरी कली पूरी हो गई है यहां से मैंने दो दो फंदे करके छोड़े थे और ये यहां तक देखो मेरी कली पूरी हो गई है तो अब यहां से हम अपनी तरफ फंदे को लेंगे और इन दो फंदों को भी में बुल लेती हूं तो अब क्या करेंगे जो हमने आस्वानी कलर की उन ली थी उससे नौट लगाएंगे यहां पर देखिए यह मैंने नौट लगा ले है अब यहां से हम दो सिलाई साधा बनाएंगे यानि यो साधा वाली उनती उससे बनाएंगे और जो हमने फंदे छोड़े थे उन सभी फंदों को हम इस वाली उनसे बना लेते हैं देखिए मैंने यह सिलाई बना ले है देखो ऐसे ही इसके हम दो सिलाई और लगाएंगे एक हो गई और तीन और लगाएंगे तीन लगाएंगे चौकर दो सिलाई हम बनाएंगे इसकी दोनों तरफ से चार सिलाई और एक तरफ से दो सिलाई देखिए तो ऐसे ही दो सिलाई हम बना लेते हैं तो देखिए मैंने यह दो सिलाई बना ली हैं देखो ये दो सिलाई मैंने ये बना ली है तो अब क्या करेंगे देखिए इस बाले फंदे को हम इधर की साइट में करके और इससे बनाते जाएंगे सभी फंदों को अब हम इसी कलर से बनाएंगे और अंजी कलर से तो देखिए अभी मैंने कोई फंदे नहीं छोड़े हैं यहां से ना इस लीले कलर में मैंने छोड़ेते आस्मानी कलर में सोरी और ना ही इस बाले कलर में छोड़े हैं मगर अब इससे लाई को लगा कर इधर से हम बुनेंगे तो इसमें फंदे हम दो दो करके छोड़ते जाएंगे तो ऐसे ही कली हम बनाते जाएंगे इसी तरीके से तो देखिए ऐसे ही अपनी कलीयों को हम बनाते जाएंगे देखिए कितनी प्यारी सी सुन्दर सी जिजान लग रही है बहुत ही सिंपल सी यह जिजान है और बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाता है इसमें कुछ भी नहीं करना सिर्फ उल्टे उल्टे फंदे हमें बनाने हैं तो ऐसे ही बाकी को भी बना लेते हैं तो आप देख रहे हैं मैंने ये दस कलियां बना के तयार कर ली हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आज, नो, दस तो अब ये डोर मैक मेरा बन गया है सिर्फ एक सलाई यानि नीले कलर की दो सलाई और लगाएंगे इस पर अगर आप एक कलर से बनाना चाहती हैं तो वो भी बना सकती हैं मगर मैंने दो कलर इसलिए इसमें लगाए हैं कि आप देख लें कि मैंने कहां से कहां तक ये कली बनाई हैं एक कलर का भी बहुत अच्छा लगेगा और इसमें हरेक एक कली को तुम और कलर से बुनाँगी वो भी अच्छा लगेगा एक सलाई और लगाएंगे इस पर तो देखिए अब क्या करेंगे अभी मैंने देखो दो सलाई बना ली हैं एक तरब से दोनों तरब से चार सलाई मैंने ये बना ली हैं लीले कलर की सॉरी आस्मानी कलर की तो अब क्या करेंगे अब हम फंदे इसने फंदों को उतारेंगे क्योंकि यह मेरा लड़ू गोपाल का आसन बनके तैयार है तो अब मैं इस कलर से उतारूंगे अपने सभी फंदों को तो डवल डवल करके फंदे को हम तारते जाएंगे अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और मेरी वीडियो पूरी देखें ताकि आपकी अच्छे से समझ में आ जाएगी और आप जल्दी से मेरी तरह इसे बना लेंगी तो प्लीज मेरी वीडियो को जरूर पूरी देखें देखिए मैं डबल फंदे करकर के उतार रही हूं इसे सबी फंदों को इसी तरीके से उतार लेंगे तो दीखिए मैंने ये सबी फंदे उतार दी आइए एक फंदे को हम बढ़ा करेंगे थोड़ा सा जो हमारी हमने उता रहे हैं उसी गोले को ये पंदे उता रहे हैं उसी गोलों को और देखिए मैंने एक पंदा इतना बड़ा irgendwie आप लिया है अब क्या कराएंगे इस मैसे से निकाल के नठा लगा देते हैं देखो है नठा लग जाएगी अब जाहें जिसे कितना भी कीचो फंदे हमारे नहीं निकलेंगे अगर आप नोट नहीं लगाएंगी तो आपके सारे फंदे निकल जाएंगे तो अब यहां से इस दागे को हम कट कर देते हैं और देखिए ये मेरा डूरमेट बनके तयार है यानि खाकुर्जी का आसन बनके तयार है आप इसकी सिलाई करनी है हमें तो उसके लिए हम क्या करेंगे तो देखिए मैंने इस बड़ी सुई का इस्तमाल करूंगी इसे सिल्ले में क्योंकि चोटी वाली उन में ये धागा नहीं आता है उनका चोटी वाली सुई में तो देखिए मैंने ये सुई में धागा लगा लिया है यानि इसमें और देखिए ये मैंने नहां पर नोट लगा दी है तो अब क्या करेंगे अच्छी से इसे की हम सलाई करेंगे उल्टी तरफ से इतर की साथ से सलाई करेंगे हम बढ़िया जिध्य करेंगे मत्र करेंगे हैं तो अ बढ़ियी झाल अगर आप सीधी तरफ से सिलेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा सिलाई हम अमेशा उल्टी तरफ से की जाती है चाहे कपड़े की हो या दोर्मेट की हो या आसन की हो किसी की भी हो मैं यहां से यह दागाया तो इधर की साक में नहीं सुई को डाल रही हूं इधर की साक में डालूंगी तो ऐसे ही हम इसे सिल लेते हैं कर दो अजय को का दो अजय को का दो हम इसे सिल लेता हैं कर दो कर दो इसे हम चारो तरप से सिलेंगे ताकि अच्छे से ये बीच का गोला अच्छे से सिलाई हो जाए इसकी अच्छे कि अच्छे ये कि अच्छे ने कि अच्छे में बीचिए तो यह मेरा सिलके तयार है, देखो, सीधी तरप से भी मैं दिखा देती हूँ आपको, तो आप क्या करेंगे हम इस दागे में नोट लगाएंगे, दो नोट लगाएंगे ताकि अच्छे से, और धागे को हम कट कर देते हैं, देखिए, यह मेरा दूर में सिलके और बनके तयार है, देखो, यानि ठाकुर्जी का सिंगासन, आसन बनके तयार है,